हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल मन जागे कलासिस दोस्तों जारकन में स्टुडेंट बहुत ही परिसान है क्योंकि अभी तक कोई एक्जाम डेट का अपडेट नहीं है ना कोई नोटिफिकेशन ना ही कुछ और ही चल रहा है ठीक है जारकन सरकार अपने काम में ब्यस् हैं तो क्या करें उसके लिए कर सकते हैं या सिर्फ किस पर निर्भर रहे हैं चात परिशान क्यों है परिशान ना हो है इसका एक रामबान साबित रामबान एक आप लोग बताने वालें ठीक है वीडियो को पूरा देखिएगा और हम यह भी बात करेंगे लाश्ट में सबस सब्सक्राइब करता है तो साइध आपको मोटिवेशन मिलेगा और आप अपने करने तैयारी करने के लिए आप जागरूख हो सकेंगे ठीक है चलिए दोस्तों आगे बंदे से पहले बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अधी आप जारकन सीजियल या फिर बिहार सीजिय अधी बारे मोट नहीं करेंगे अधी जो बिए जसेजियल कर सकता हो काम ठीक है तो दोनों का लगबख से लिए बस यह किए ठीक दोस्तों बस आपको कुछ करने नहीं जो लेंगवेश पेपर वह डेली एगंटा डेली गंटा टाइम दीए सिप लेंगवेश फिर बाकि है आप डारेक्टी बात कराएंगे पर फरी हो जाएंगे घ्रिसाव को सब्सक्राइब हो होगा जैसे कि दोस्तों करेंदर की 26 और 27 नॉमबर यह घ्री होगा मार्च में मेंस होगा फीर जुन जुलाएं इसका जोएनिंग होगा सब तो आप प्रोसेस दे दिया है जबकि होना भी चाहिए एक्जामिक बीच में जो दिया है से बाकिद देखते हैं कितना सचाहिए में इसमें है चलिए देखते हैं देखिए बीहार जिकें जाद बात नहीं पहले पहले जिएक जनकारी उस तो बिहार जिक्के के टेंसन करने वाली बात नहीं है और हमारे चैनल से जुड़िएगा तो इसका इंपोर्टेंट हम करवा देंगा टेंसनल बात ने रहेगा ठीक है चलिए तो देखिए ज्ञारकन सची वाले में मैथ कभी 20 कोश्चन यहां से ठीक है जीएस कभी साइंस कभ आगा जीए जाखिए ज्यों के लिए इसका मतलब इंपोर्टेंट अर्म बान हो सकता हमारे लिए दूसरे बात रिज्जिंग रिज्णिंग हमारे जारकन में भी एकितना 20 कोश्चन जारकन में भी है तीवी करेंगे तो कोई दिक्कत वाहने दोनों कभर हो जागा बी ससी द जाता है तो कहने का मतलब है कि आप लोग ज्यादे टेंशन ने लेजिए जैसे से सीजियल वाले उसी पर डिपेंड मत रहे ठीक है अधि आपको आप भी से सीजियल टार्गेट लेग चलिए क्योंकि इसका डेट दे चुका ठीक 26 अधायस नॉमबर को और यह दिकर लेते हैं आप आपको अटोमेटिक ली जैसे सीजियल कभर हो जागा बस बरस्ते की आपको एक एक चारकन पेपर जो लेंगवेज पेपर उसको आपको कभर करना आपको कभर क्या आप पर तू लिए होंगे ठीक जो जिसका जिसका सेलेक्शन होना एक्जामेटिक है उसका त्यारिक पूरा हो चुका है लेंगवेज पेपर हो चुक भी है तो लेंगवेज कुछ ने मार्गेट में बूक हो गर आजा है मारेडिये एक सेट दूसरे देली को मारा की जिए उससे अप प्रैक्टिस हो जागए ठीक है तो मेरा मानना है कि यसे से जिजल के त्यार बहुत सार जो भी है ठीक है तो जरूर किजे गयां से दोस्तों मेरा मानना है कि पहले जैसे सीजल के एक्जाम होगा ठीक है कि देखते हैं क्या होता है ठीक है दोस्तों तो आप लोग पढ़ाई करते रहें मोटिवेशन में रहें टेंशन मत लेजिए और दाया बाया के बात ना सुने अपना लगे रहें चार घंटा तीन घंटा देजिए देजिए देरे करके अपने कहानी सुने होंगे ठीक कचुवर खर्गोस वाला तो ऐसे करिए डीमोटिवेट होएगा इतना त्यारी आपका बेकार चला जागा जेतना त्यारी किये हैं सब बेकार हो चला जागा इसलिए तहे दिल से अपना त्यारी करते रहें ठीक है दोस्तों बाकि और हमारे जुड़िए जो अब देते रहेंगे और जो हम जो टोफिक हम डालते हैं यूटूब में जरूर देचेगा काफी मैनस से बनाते हैं जो कोसम देखते हैं कि कोन कोशन कहां से आ रहा उसी टोफिक को हम उठाके डालते हैं तो ज्यादा लंबा तो वीडियो होगा नहीं असप बस आपको लेंगवेज वेपर के डेली एक दो सेट डेली टेस्ट मारना और कुछ ने करना है ठीक है दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत